Hey guys welcome to my channel ABROCKZZ Team Hero ISL league का मैच हो रहा है केरला ब्लास्टर्स वर्सेस सीएफसी के बीच। 54 मिनट बाद तो बात करें मेरा TELEGRAM CHANNEL लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाओ फटाफट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर करो क्लिक एंड ज्वाइन हो जाओ। और गाइस हम इस वीडियो के अंदर किसी भी तरह की चीज़ को प्रोत्साहित नहीं कर रहे, वीडियो बहुत ही ज़्यादा सेफ और नॉलेजेबल है। चलते हैं आगे, बात करें अगर हम इस मैच की तो केरला ब्लास्टर्स टीम को ही जीतना चाहिए, बट सीएफसी के मेन प्लेयर्स भी नहीं खेल रहे, इसलिए मैं केरला ब्लास्टर्स को फेवर कर रहा हूँ। और मैं आपको बता दूं कि गाइज ये जो तुम्हारी टीम रहेगी ये फाइनल रहेगी, ऑलमोस्ट फाइनल है, क्योंकि मैं आईएसएल ओपन पोस्ट नहीं करता और ना मैं आईएसएल कवर करता हूं, इसलिए जो भी ये मेरी टीम है वो ऑलमोस्ट फाइनल है एनालाइजमेंट के बाद। तो सबसे पहले हम बात करें गोल कीपर की, आपको पहले ही पता है कि डी मजुमदार नहीं खेल रहा और वीडियो शायद मैं थोड़ी लेट डाल रहा हूँ, नहीं तो मैं आपको पहले ही बता देता, लेकिन लाइनअप्स चलो आई गई है तो हमारे लिए अच्छा है, मेरे को भी कंफर्म हो गया। तो वी केत भी नहीं खे, वी केत खेल रहा है डी मजुमदार की जगह। आपको पता है कि मजुमदार जब अपना लास्ट मैच खेल रहा था तो काफ़ी अच्छा खेल रहा था, लेकिन मेरे को थोड़ा प्रॉब्लम तो लग रही थी इस प्लेयर में, मतलब ऐसा लग रहा था कि आउट ऑफ फॉर्म है, इसलिए वी केत को वापसी कराई गई है। ना आगे से बात करें खाबरा की, तो यहाँ पे लूँगा हरमनजोत खाबरा को, हरमनजोत खाबरा और उसके साथ आ जाता है दूसरा प्लेयर जो कि लस्कोविक। ये दोनों प्लेयर एक टीम के हैं ना, आपको पता ही है। और खाबरा तो बिल्कुल नेक्स्ट लेवल खेल रहा है, मतलब ऑलमोस्ट अगर मैं केरला ब्लास्टर्स को कवर, अगर मैं केरला ब्लास्टर्स के फेवर में होता या नहीं होता वो बात की बात है, लेकिन एच खाबरा मेरी टीम में सबसे पहले होता, इसलिए Khabra and Leskovic are the main players of my team. And N Das की बात करें, नारायण दास को लूंगा। नारायण दास मानता हूँ कुछ दिनों से रेगुलर फ्लॉप जा रहा है, वो इसलिए क्योंकि हम उसकी जगह आर सिंह ले लेते थे, आर सिंह भी चलता नहीं था तो पूरी डिफेंडिंग कमज़ोर। लेकिन आज जैसे कि आपको पता है इन्होंने डिफेंडिंग में की है कुछ बदलाव, और बदलाव के बाद क्या देखने को मिलेगा मैं ये तो मैं भी नहीं जानता गाइज, अब मैं भी नहीं जानता कि ये हिट जाएगा चेंज की फ्लॉप जाएगा। हमारा काम है कि एक डिफेंडर ढंग का जितना सी एफ सी का था, मैंने एन दास को ले लिया। एंड आगे से बात करें, और सॉरी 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 यहाँ पे एक प्लेयर है नीचे से हॉर्मी पेन, इस प्लेयर को वैसे तो मैं काफ़ी बढ़िया मानता हूँ, ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, बट जब ये फोर्थ डिफेंडिंग करता है, बट आज ये थर्ड डिफेंडिंग कर रहा है, आज फोर्थ डिफेंडिंग पे कोई और प्लेयर है संजीव स्टैलिन, आप चाहें तो ले सकते हैं। स्टैलिन में मेरे को कोई बुराई नहीं है क्योंकि दोनों नब्बे मिनट ही खेलेंगे लगभग, है ना। आगे से बात करें कोमान की, Vladimir Koman and Thapa, the both are main players. Thapa जो इससे है, थापा मेरे को लगा था कि इस सीज़न फ्लॉप जाएगा, लेकिन ये थापा ने प्रैक्टिसेस बहुत अच्छी कर रखी थी। आप देख सकते हैं बीच बीच में कुछ ऐसे काम किए हैं, मतलब Chance क्रिएटर ही बहुत मायने रखता है। वैसे मैं आपको साफ बता दूं, अगर आप रियली फुटबॉल की थिंकिंग से देखोगे तो Chance क्रिएशन ही बहुत मायने रखता है। और अगर आप कोमान को लें तो कोमान को तो आप अच्छी तरह जानते हैं, हर बार एक आधा गोल देखने मारने की कोशिश करता ही करता है। उसके बाद बात करें केरला ब्लास्टर्स के इस सीज़न का सबसे ज़्यादा गोल करने वाला प्लेयर एड्रियन निकोलस लूना रेटमर, सबसे ज़्यादा गोल एज अ मिडफील्डर करने वाला प्लेयर ये है केरला ब्लास्टर्स का। आप देख सकते हैं शुरुआत में इस बंदे की सिलेक्शन ना के बराबर थी पहले मैच में 19 नवंबर को मोहन बगान के खिलाफ जब इसने असिस्ट की थी तो लोगों को भरोसा हुआ और उसके बाद किसी ने भी इस प्लेयर के लिए पीछे मुड़ के नहीं देखा। मतलब मैं इस प्लेयर को मानता हूँ कि जो बंदा शुरुआत इसने ना वो भी जो हम पहेली बोलते हैं ना, first impression is last impression, वो वाली पहेली इस प्लेयर पे बिल्कुल अच्छी बैठती है ना। आगे से बात करें वी वेस्कोस की, मैं वेस्कोस को कैप्टन रखने की सोच रहा था, बट गाइज इतना बड़ा रिस्क क्या करूंगा लेके, क्योंकि अच्छे भले जब पता है जौन सा प्लेयर फॉर्म में नहीं है जरूर उंगली करनी है गाइस, सीधी सीधी बात है, ठीक है। वेस्कोस को मैं कैप्टन तो नहीं रख रहा। एंड जे जॉर्ज रोलैंडो की बात करें, देखो जॉर्ज रोलैंडो ने अगर गोल किया तो हमारे लिए बहुत अच्छा है, लेकिन अगर ये प्लेयर फ्लॉप जाता है तो बहुत मुश्किल है, तभी मैं आईएसएल नहीं खेलता। यहाँ पे यही तो सिस्टम है, अगर प्लेयर फ्लॉप चले जाए तो मैच ही खत्म हो जाता है एक तरफ का। अब मैं कैसे कह दूं कि ये गोल करेगा कि नहीं करेगा, क्योंकि मैं इस बारे में तो आपको कंफर्मेशन दे ही नहीं सकता। मैं जितनी वीडियोस बताता हूँ उसमें कंफर्मेशन देता हूँ कि ये गोल करेगा, लेकिन अगर मैं आईएसएल की बात करूँ तो आईएसएल में मैं कंफर्मेशन नहीं दे सकता गाइस। एंड जे जस्टिन की बात करें, Jobby Justin as a chance पहला मैच प्लेइंग 11 में खेलने जा रहा है प्लेयर जॉबी जस्टिन, और मैंने इसको इसलिए लिया क्योंकि जॉबी जस्टिन को वेलसिक्स की जगह लाया गया है, मूरजेफ की जगह लाया गया है, कुछ खास होगा तभी आया है, क्योंकि आर अली को तो मैंने देख लिया, एक आधे मैच में चलता है, बाकी 15 में फ्लॉप, फिर एक में चलता है, फिर 10-15 में फ्लॉप। ये तो मतलब मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, 10-15 तो मैच भी नहीं खेले होंगे इसने अभी इस सीज़न, मैं जस्ट आपको बता रहा हूँ। उसके बाद आ जाए आगे तो लूकास, लूकास को जिन्होंने करना है वो भी कर सकते हैं, बट मेरे को पता है लूकास को कोई ट्राई नहीं करेगा, अगर ट्राई कोई करेगा अभी तो बहुत मार के आर अली आप कर सकते हैं। आगे से बात करें कैप्टन की, कैप्टन है A Nicholas and vice captain है वेस्कोस। ये रही मेरी टीम, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।